हेलो एवरीवन, आज हम घर पर गन्ने का रस बनाएंगे। घर पर गन्ने का रस कैसे बनाएं, हम आपके साथ इसकी रेसिपी शेयर करेंगे। इसको बनाना बहुत ही आसान है। आप इसको अपने घर पर बनाकर एंजॉय करें। बाज़ार जैसा बहुत ही टेस्टी रस बनकर तैयार होता है। चलो बनाना शुरू करते हैं। गन्ने का रस बनाने के लिए हमने 50 ग्राम गुड़ लिया है। गुड़ को मैंने 20 मिनट पहले भिगोकर रख दिया था। हमारा गुड़ अच्छे से घुल चुका है। गुड़ को हम गन्नों से तैयार करते हैं, इसलिए हम इसके साथ बनाएंगे आज अपना गन्ने का रस। एक इंच हमने अदरक का टुकड़ा लिया है, 20 मैंने पुदीने के पत्तियाँ लिया हैं, दो चम्मच Lemon जूस, एक चम्मच काला नमक। अब हम इसका रस तैयार करेंगे। इनको हमने एक ग्राइंडर में डाल लेना है। अब हम इसके बीच आइस क्यूब डालेंगे। आप चाहे तो इसको पहले भी डाल सकते हैं। अब हम इसको ग्राइंड करेंगे। बहुत ही टेस्टी हमारा गन्ने का रस बनकर तैयार हो जाएगा। आप भी इसको अपने घर पर तैयार करिए और हमें कमेंट कर कर बताइए आपका गन्ने का रस कैसा बना। इसको अब हम इस सानी से सान लेंगे। हमारा गन्ने का रस तैयार हो चुका है। अब हम इसको सर्व करेंगे। यदि आपका भी मन हो गन्ने का रस पीने का, तो आप भी अपने घर पर इसको तैयार कर कर इसको एंजॉय कर सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करें और कमेंट कर कर बताएं वीडियो कैसी लगी और इसको बनाकर अपने घर पर ज़रूर एंजॉय करें। Thanks For Watching.